Welcome दोस्तों हमारे RK Electricals YouTube channel पर। जैसे कि दोस्तों अब हम देखेंगे कि आज ये जो हमारा phase होता है और Neutral होता है ये क्या होता है, और ये जो phase Neutral के साथ और एक चीज़ होता है हमारा Earthing, इसके बारे में आज हम जानेंगे। ठीक है, तो दोस्तों हमारा जो लाइन होता है घर में आता है, कहीं पे भी आता है, आप देखे होंगे वहाँ पे दो तार आता है। ठीक है, दो तार आता है, वो phase एक तो आता है और एक तो Neutral होता है। तो ऐसा नहीं होता है कि दोस्तों ये हमारा एक अप्लायंसेस है, मतलब ये फ्रिज हो कुछ भी हो, इसमें phase आ गया। ठीक है, ये phase आ गया तो ये phase में ही क्यों नहीं चलता है, क्यों नहीं चलता है कि ये जो phase होता है इसमें तो करंट आ गया दोस्तों, तो ये करंट रिटर्न भी होना चाहिए। कैसे रिटर्न होगा? वो Neutral की मदद से रिटर्न होगा। तो ये जो हमारा Neutral होता है ये रिटर्न का काम करता है। अगर रिटर्न नहीं होगा तो ये करंट आके भी इसमें कोई फ़ायदा नहीं। तो Neutral के बिना phase अप्लायंसेस में काम नहीं करता है। तो दोस्तों देखे होंगे अगर हमारा ये जो phase भी पकड़ के भी काम कर लेते हैं इलेक्ट्रिशियन लोग, बहुत बार देखे होंगे कि ये वो इंसुलेटेड रहेंगे, मतलब पैर में कुछ रबर मैट ऐसा कुछ डालेंगे और ऐसे ऐसे हाथ में ही जॉइंट वगैरह सब कर लेते हैं। उनको करंट क्यों नहीं मारता है? इसीलिए नहीं मारता है कि उनका जो पैर ज़मीन में टच नहीं होता है। ज़मीन में टच नहीं होने का रीज़न क्या है, मतलब ज़मीन में टच नहीं होने से करंट क्यों नहीं मारता है, उसमें ग्राउंड नहीं हो पाता है। ये जो Neutral होता है ये भी ट्रांसफार्मर के पास जाके ग्राउंड ही होता है। और दोस्तों हमारा Earthing होता है, जो Earthing होता है वो भी ज़मीन पे ही जाके ग्राउंड होता है। देखे होंगे घर में ऐसे ऐसे Earthing हुआ रहता है, तो ये एक पाइप लेके Earthing करते हैं, उसमें नमक और कोयला ऐसे दे के इसको Earthing करते हैं। तो वो जो Earthing होता है उसका भी काम वही है। क्या होता है देखिए, इसमें तो हमारा दोस्तों phase आ गया, ठीक है, इस अप्लायंसेस में हमारा phase आ गया और वो आके रिटर्न भी इसी Neutral के जरिए हो गया। अगर ये जो phase यहाँ से जो अप्लायंसेस में आ गया उससे कुछ थोड़ा बहुत लीकेज हो गया तो क्या होगा, जब हम इस अप्लायंसेस को टच करेंगे तो हमें भी करंट लग सकता है। तो इसी जो लीकेज करंट रहता है, इस लीकेज करंट को पास करने के लिए हमें Earthing की ज़रूरत होता है। इसीलिए सब अप्लायंसेस में और एक तार होता है ग्रीन कलर का, जो कि Earthing में जाके लगता है।
तो उससे क्या होगा, phase से जो निकलेगा हमारा लीकेज करंट वो जो कि Neutral में नहीं जा पाएगा, अप्लायंसेस में रहता है, वो Earthing के थ्रू ज़मीन में चला जाता है। उस वक्त अगर Earthing किया होगा तो हम उसको पकड़ेंगे तो ये हमें करंट नहीं मारेगा। क्यों नहीं मारेगा? ये जो ये जो करंट होता है ये इधर ज़मीन में एक अच्छा पाथ मिल जाता है उसको, ठीक है, इसीलिए वो हमारे बॉडी में नहीं आएगा, वो Earthing में चला जाएगा। तो दोस्तों कभी-कभी देखे होंगे ये जो चिड़िया वगैरह होते हैं, यहाँ ये जो बिजली का तार जाता है उसमें बैठ जाते हैं। कभी-कभी देखे होंगे कि वो उनको तो कभी भी करंट नहीं लगता है। क्यों नहीं लगता है? ये एक ही तार में ही बैठते हैं। अगर ऐसे वे यहाँ बैठेंगे और यहाँ चोंच लगा लेंगे तो भड़ास फट फट जाएंगे, वहीं पे ही करंट लग के वो मर जाएंगे। वैसा बहुत बार होता है, वो जो वायर कंडक्टर रहता है, मतलब इलेक्ट्रिक का जो सप्लाई आता है उसमें लग के बहुत ऐसे चिड़िया का जान जाता है। तो दोस्तों अभी पता कर लिए, ये हो गया phase, ये हो गया Neutral और ये हो गया Earthing. जो हमारा सॉकेट होता है दोस्तों उसमें देखिएगा ऐसे एक बड़ा वाला होता है ये और दोनों छोटा छोटा होता है। वैसा क्यों होता है? ये जो इस तरफ होता है ये phase होता है और ये Neutral, और ये जो Earthing ये होता है Earthing के लिए। Earthing वाला बड़ा क्यों होता है? उसमें देखिएगा जब हमारा टॉप लगेगा, ये देखिए टॉप इसमें साइड दिखा हुआ है हम, इस टॉप में देखिए ये ऊपर वाला जो देख रहे हैं ये बड़ा दिया हुआ है और ये नीचे वाला छोटा दिया हुआ है। क्यों? अगर ये बड़ा वाला ला के हम इस सॉकेट में देंगे, कुछ भी phase से यहाँ तार कटा वटा होगा कुछ होगा तो ये सॉकेट में अगर लीकेज करंट रहेगा कुछ रहेगा तो पहले ये हमारा Earthing घुसेगा, इसमें Earthing घुसेगा, उसके बाद phase Neutral इसमें घुसेगा। तो Earthing जब पहले घुसेगा ये जो लीकेज करंट रहेगा इसके मदद से यहाँ चला जाएगा, फिर phase Neutral लगने से ये प्रॉब्लम नहीं रहेगा। इसलिए दोस्तों अगर घर में वायरिंग करवा रहे हैं, कुछ भी काम करवा रहे हैं, तो पहले Earthing करवाने के लिए इलेक्ट्रिशियन को बोलिए ताकि कोई हादसा ना हो जाए, ठीक है। अगर vedio अच्छा लगा दोस्तों तो vedio को लाइक एंड शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में रखा हुआ बेल आइकन को दबा दीजिए। Thank you.